मेरे पहरे देश वासियों नमस्कार कोरोना की दूसरी वेव और दूसरी वेव से हम भारत वासियों के लड़ाई जारी है दुनिया के अनेग भारत भी इस लड़ाई के दौरान बहुत बड़ी पीड़ा से गुज़रा है हम में से कई लोगों ने अपने परीजनों को अपने परीचितों को खोया है ऐसे सभी परिवारों के साथ मेरी पूरी सम्वेदना है साथियों बीते सो वर्षों में आई ये सबसे बड़ी महामारी है तरास्दी है इस तरह की महामारी आधुनिक विश्व ने न देखी थी न अनुभव की थी इतनी बड़ी वैश्विक महामारी से हमारा देश कई मोर्चों पर एक साथ रड़ा है कोविड अस्पताल बनाने से लेकर आई सु यू बेट्स की संख्या बढ़ानी हो भारत में वेंटिलेटर बनाने से लेकर टेस्टिंग लेप्स का एक बहुत बड़ा नेटवर्क तयार करना हो कोविड से लड़ने के लिए बीते सबा साल में ही देश में एक नया हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्टर तयार किया गया है सेकंड वेव के दोरान अप्रेल और मई के महने में भारत में मेडिकल ऑक्सिजन की डिमांड अग कल्कुनिय रुप से बढ़ गई थी भारत के इतिहास में कभी भी इतनी मात्रा में मेडिकल ऑक्सिजन की जरुरत कभी भी महसुश नहीं की गई इस जरुरत को पूरा करने के लिए युद्ध स्तर पर काम किया गया सरकार के सभी तंत्र नगे ऑक्सिजन रेल चलाई गई एर फोर्स के विमानों को लगाया गया नव सेना को लगाया गया बहुती कम समय में लिक्वीड मेडिकल ऑक्सिजन के प्रोडुक्शन में दस गुना से जादा बढ़ाया गया दुनिया के हर कोने से जहां कही से भी जो कुछ भी उपलब्द हो सकता था उसको प्राप्त करने का भर्सक प्रयास किया गया लाया गया इसी तरह जरूरी दमाओं के प्रोडुक्शन को कही गुना बढ़ाया गया विदेशों में जहां भी दवाया उपलब्द हो वहां से उन्हें लाने में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी गई साथियों कोरोना जैसे अद्रश्य और रूप बदलने वाले दुश्मन के खिलाप लड़ाई में सबसे प्रभावी हत्यार कोवीड प्रोटोकॉल है मास्क दोगज की दूरी और बागी सारी सावधानिया उसका पालन ही है इस लड़ाई में वैक्सिन हमारे लिए सुरक्षा कबच की तरह है आज पूरे विश्व में वैक्सिन के लिए जो मांग है उसकी तुलना में उत्पादन करने वाले देश और वैक्सिन बनाने वाली कम्पनिया बहुत कम है इनी इनी है कलपना करिए कि अभी हमारे पास भारत में बनी वैक्सिन नहीं होती तो आज भारत जैसे विशाज देश में क्या होता आप पिछले 50-60 साल का इतिहाद देखेंगे तो पता चलेगा कि भारत को विदेशों से वैक्सिन प्राप्त करने में दसंकों लग जाते थे विदेशों में वैक्सिन का काम पूरा हो जाता था तब भी हमारे देश में वैक्सिनेशन का काम सुरू भी नहीं हो पाता था ओलियों की वैक्सिन हो स्मॉल पॉक्स जहां गाव में हम इसको चेचक कहते हैं चेचक की वैक्सिन हो हैपिटाइटिस B की वैक्सिन हो इनके लिए देशवास्यों ने दसकों तक इंतजार किया था जब 2014 में देशवास्यों ने हमें सेवा का अवसर दिया तो भारत में वैक्सिनेशन का कवरेश 2014 में भारत में वैक्सिनेशन का कवरेश सिर्फ साथ परसंड के आस्पास था हमारी दुस्टी में यह बहुत चिनता की बात थी जिस रप्तार से भारत का टिका करण कारेकम चल रहा था उस रप्तार से देश को शत्व प्रतिशत टिका करण कबरेज का लग्षा हासिल करने में करीब करीब 40 साल लग जाते हैं हमने इस समस्या के समाधान के लिए मिशन इंदर धनुस को लॉंच किया है हमने ताय किया कि मिशन इंदर धनुस के मातम से युद्धस्तर पर वैक्षिनेशन किया जाएगा और देश में जिसको भी वैक्षिनेशन की जरूत है उसे वैक्षिन देने का प्रयास होगा हमने मिशन मोड में काम किया और सिर्फ सिर्फ पांच छे साल में ही वैक्षिनेशन कवरेज 60 प्रतिसत से भढ़कर 90 प्रतिसत से भी जादा हो गई